जब राहुल गांधी को एयरपोर्ट पर करना पड़ा दो घंटे का इंतजार, मिला दिल जीतने वाला जवाब। कांग्रेस नेता राहुल गांधी मंगलवार को अमेरिका की यात्रा पर पहुंचे। अमेरिका पहुंचे राहुल गांधी का एयरपोर्ट पर इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के अध्यक्ष सैम पित्रोदा ने स्वागत किया, लेकिन राहुल गांधी को एयरपोर्ट से निकलने के लिए दो घंटे का इंतजार करना पड़ा। इस दौरान राहुल गांधी आम लोगों की तरह एयरपोर्ट की लाइन में खड़े रहे। इसकी फोटो भी सामने आई। एयरपोर्ट पर राहुल गांधी को देखकर लोगों ने उनके साथ सेल्फी ली और बातचीत भी की। बातचीत के दौरान राहुल गांधी ने खुद को आम आदमी कहा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक राहुल गांधी को इमिग्रेशन के इंतजार में एयरपोर्ट पर दो घंटे लाइन में खड़े रहना पड़ा। लाइन में खड़े रहने के जवाब पर राहुल गांधी ने बताया कि वो एक आम आदमी हैं, उन्हें ये पसंद है। राहुल गांधी ने यह भी कहा कि मैं अब कोई सांसद नहीं हूं। दरअसल विवादित भाषण के चलते राहुल गांधी को दो साल की सजा मिली और उनकी लोकसभा सदस्यता चली गई। लिहाजा राहुल गांधी को डिप्लोमेट पासपोर्ट की जगह साधारण पासपोर्ट से यात्रा करना पड़ा है। राहुल गांधी ने अपनी यात्रा के पहले दिन सैन फ्रांसिस्को में भारतीय समुदाय को संबोधित किया। इस दौरान राहुल गांधी ने पीएम मोदी पर भी जुबानी हमले किए। उन्होंने अपनी भारत जोड़ो यात्रा का जिक्र भी किया और ये आरोप लगा दिए कि मोदी सरकार ने उनकी भारत जोड़ो यात्रा को रोकने के हर संभव प्रयास किए।
Some months ago, we started a walk from Kanyakumari to Kashmir. Prior to walking, we were finding that the normal tools that we used to use for politics, conversations like this, public meetings, were simply not working anymore. All the instruments that we needed to do politics in India, they were controlled by the BJP and the RSS. You know, people are threatened, cases are put on people, agencies are used on people. So we also are finding that in some way it had become quite difficult to act politically. And that's why we decided to walk from southernmost tip of India.
बता दें कि राहुल गांधी की अमेरिका यात्रा चार जून को खत्म होगी। इस दौरान चार जून तक राहुल गांधी अमेरिका के तीन शहरों का दौरा करेंगे और कई कार्यक्रमों में जाएंगे। राहुल गांधी का भारतीय समुदाय और अमेरिका के सांसदों से मुलाकात और बातचीत का कार्यक्रम भी है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।